Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ एक्टिव एंड पैसिव वॉइस। ठीक है, बहुत ही सिंपल तरीके से सिर्फ एक टेबल के थ्रू मैं आपको समझाऊंगी। अगर आपने उस टेबल को समझ लिया तो आप कोई सा भी टफ से टफ एक्टिव पैसिव कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि एक्टिव वॉइस किसे कहते हैं। When the subject performs the action, जब हमें सेंटेंस का सब्जेक्ट एक्शन परफॉर्म करता हुआ नजर आए तो हमारा वो सेंटेंस होगा एक्टिव। मतलब हमारा जो सब्जेक्ट है अगर वो एक्टिव है तो हमारा सेंटेंस एक्टिव है। He writes a letter. अब यहाँ पे लेटर कौन लिख रहा है? लेटर लिख रहा है ही, तो ये हमारा एक्टिव सेंटेंस हो गया। नेक्स्ट देखते हैं passive. The action is performed upon the subject. Passive voice में क्या होगा कि जो एक्शन है वो उस सेंटेंस के सब्जेक्ट के ऊपर परफॉर्म किया जा रहा है। जैसे यहाँ पे जो लेटर है, क्या ये लेटर अपने आप लिख जाएगा? नहीं ना, कोई इसे लिख रहा है, मतलब वो काम किसी के द्वारा किया जा रहा है। तो ये जो लेटर है ये इनएक्टिव सब्जेक्ट है, जो खुद काम नहीं कर रहा है, इसके ऊपर कोई काम कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ काम करने वाला कौन है? यहाँ काम करने वाला है हिम। और हमारा यहाँ पे जो सब्जेक्ट है वो कैसा है? इनएक्टिव है, एक्टिव नहीं है। तो ये हो गया हमारा पैसिव वॉइस। आप कह सकते हैं कि जो सब्जेक्ट है वो कैसा है? पैसिव है, एक्टिव नहीं है। I hope आपको डिफरेंस समझ में आ गया। अब कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है। तो पहला रूल क्या है? पहला रूल है कि आपको एक्टिव पैसिव में क्या करना है, सब्जेक्ट को उठा के ऑब्जेक्ट बनाना है और ऑब्जेक्ट को उठा के सब्जेक्ट बनाना है, जैसे मैंने सेंटेंस में किया है। He writes a letter. He क्या है? ये हमारा सब्जेक्ट है, और लेटर क्या है? ये हमारा ऑब्जेक्ट है। जब हमने इसको पैसिव में चेंज किया तो हमने क्या किया, जो ऑब्जेक्ट है उसको बनाया सब्जेक्ट। यहाँ हमने शुरुआत की अ लेटर, इसे सब्जेक्ट बना के। Then क्योंकि ये प्रेजेंट इंडेफिनेट का सेंटेंस है तो हमने यहाँ पे लेटर के हिसाब से लगाया is. Then main verb की थर्ड फॉर्म, उसके बाद हमने रिटर्न के साथ प्रेपोजिशन जाएगी बाई, और यहाँ हमने लगा दिया ही को एज एन ऑब्जेक्ट हिम। बाकी का बीच का पोर्शन आप भूल जाओ, वो मैं एक्सप्लेन करूँगी। अभी सिर्फ इतना याद रखो इस सेंटेंस में कि मैंने क्या किया है कि मैंने ही ये जो सब्जेक्ट है इसे मैंने यहाँ पे लगा दिया एज एन ऑब्जेक्ट, और यहाँ जो ऑब्जेक्ट है लेटर, इसको मैंने बना दिया सब्जेक्ट। ये याद रखो, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाना है, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाना है। ठीक, नेक्स्ट, Use the third form of the verb. अब हमको यूज़ करनी है वर्ब, कौन सी वर्ब यूज़ करनी है? मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म हर सेंटेंस में, चाहे वो कोई सा भी टेंस हो। वर्ब हमेशा मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म, मतलब जिसको कि हम पास्ट पार्टिसिपल भी बोलते हैं, तो हमें थर्ड फॉर्म लगानी है। जैसे यहाँ पे क्या था, राइट्स, और हमने यहाँ क्या लिखा, रिटर्न। अब इज़ के, अब ये मत सोचना कि इज़ के साथ क्यों रिटर्न आई है, ये Active Passive का रूल है। बहुत सिंपल तरीके से समझा रही हूँ मैं आपको। तो मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है आपको। Then generally जब हम अपने सब्जेक्ट को एज एन ऑब्जेक्ट लिखते हैं, जैसे मैंने यहाँ से ही को उठा के हिम लिखा ना, तो सब्जेक्ट को जब हम एज एन ऑब्जेक्ट लिखेंगे तो उससे पहले हम प्रेपोजिशन का यूज़ करेंगे। तो जनरली हम प्रेपोजिशन बाई का यूज़ करते हैं, लेकिन कुछ वर्ब्स के साथ में बाई नहीं चलता है। तो अकॉर्डिंग टू the verbs कभी हम विद का यूज़ करेंगे, कभी टू का यूज़ करेंगे, कभी एट का यूज़ करेंगे। तो ये भी मैंने नोट कर रखा है, मैं आगे आपको बताऊंगी कहाँ पे कौन सी प्रेपोजिशन आएगी। तो जनरली हम किसका यूज़ करेंगे, बाय का। उसके अलावा कुछ वर्ड्स होते हैं जैसे someone, somebody, no one, nobody, everyone. ये वर्ड्स जब किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट बन के आ जाएं, मान लीजिए ही की जगह यहाँ पे समवन लिखा होता, समवन राइट्स अ लेटर, तो जब हम इसको पैसे में चेंज करेंगे ना, तो हम इन वर्ड्स को क्या करेंगे, ऑमिट कर देंगे। ऑमिट का मीन होता है हटा देंगे, इनको लिखना ज़रूरी नहीं होता। तो हमारा ये सेंटेंस बन के आएगा अ लेटर is written. हमें बाई समवन लिखने की ज़रूरत नहीं है। मैंने आपको बताया कि जनरली, जनरली Active Passive में प्रेपोजिशन बाई का यूज़ होता है, ठीक है, लेकिन कुछ केसेस में बाई का यूज़ नहीं होगा। कब नहीं होगा? देखो, प्रेपोजिशन विद का यूज़ करेंगे आप जब आपको वर्ब्स दे दी जाए सेंटेंस में supplied, sympathised, provided, compared, acquainted, pleased, disgusted, quarrel, satisfied, displeased and dissatisfied. ये सारी वर्ब्स ही आपको याद करनी पड़ेंगी, ध्यान रखनी पड़ेगी कि इन सब, सब ये, ये सारी मेन वर्ब्स के साथ में आपको क्या लगाना है, बाय की जगह विद का यूज़ करना है। नेक्स्ट है हमारा प्रेपोजिशन टू का यूज़ आप कब करेंगे, जब आपको ये सारी वर्ब्स दे दी जाएँ, प्रेफर्ड हो गया, कंपेयर्ड। अब आप कहेंगे कंपेयर्ड विद के साथ भी आ रहा है, कंपेयर्ड टू में भी आ रहा है, तो ये सिचुएशनली कंपेयर्ड के साथ प्रीपोजिशन विद का यूज़ भी होता है और टू का यूज़ भी होता है, इसलिए मैंने दोनों जगह लिखा है, ठीक है। Replied, invited, known, addicted, listened, इन सब के साथ हम टू लगाएंगे। नेक्स्ट हम ऑन का यूज़ करेंगे इंसिस्ट के साथ, कॉन्ग्रेचुलेटेड, डिपेंडेंट। मैंने मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म में लिखी है यहाँ पे। नेक्स्ट है एट। एट का यूज़ कब करेंगे, जब आपको वर्ब दे दी जाए surprised, fired, arrived, aimed, astonished, amazed, annoyed, knocked, ये सारी मेन वर्ब्स के साथ आप एट का यूज़ करेंगे।
नेक्स्ट हमारा आता है इन। इन का यूज़ कब होगा? इन का यूज़ होगा with the verbs interested, arrived and disinterested. अब अराइव के साथ एट भी यूज़ होता है, इन भी यूज़ होता है अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन, ठीक है। लास्ट है हमारा फॉर। फॉर के साथ आप यूज़ करेंगे प्रिपेयर्ड। तो ये नोट कर लीजिए आप, कब बाई का यूज़ नहीं होगा, कब प्रीपोजिशन बाई का यूज़ नहीं होगा, वो सारे वर्ड्स मैंने यहाँ पे आपको दिए हैं। देखिए मैंने यहाँ पे एक टेबल बनाई हुई है। टेबल को अगर आपने समझ लिया ना तो आप एक्टिव पैसिव आराम से बना सकते हैं। अगर आपको टेंस नहीं पता, बेसिक ट्रांसलेशन भी अगर आपको नहीं आता है और अगर आप इसकी टेक्निक समझ ली, you can easily change active into passive. देखो सिंपल प्रेजेंट क्या है? सिंपल प्रेजेंट में S, E S, main verb की फर्स्ट फॉर्म, और अगर नेगेटिव या इंटरोगेटिव सेंटेंस है तो आपका आएगा do does, ठीक है, ये आता है। अब सिंपल प्रेजेंट में एस ई एस कब आती है? जब हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर हो। फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूँ कि राम स्कूल जाता है, राम स्कूल जाता है, राम अकेला जा रहा है, सिंगुलर है, तो Ram goes to school, S E S clear हो गया आपको। अगर मैं बोलूँ कि हम स्कूल जाते हैं, we go to school, main verb की फर्स्ट फॉर्म आ गई, क्योंकि प्लूरल में हम एस ई एस नहीं लगाते, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। अगर मैं ये बोलूँ कि राम स्कूल नहीं जाता है, Ram does not go to school, और प्लूरल होता हम वी का यूज़ करते तो do not आ जाता। तो I hope आपको टेंस क्लियर हो गया, सिंपल प्रेजेंट क्या होता है। अब जब सिंपल प्रेजेंट होगा, इस तरीके की कंडीशन होगी, इस तरीके के वर्ड्स आएंगे, तो हमें क्या करना है? पैसे में जब हम चेंज करेंगे तो हम लगाएंगे is R M, clear. बाकी मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, बाई आएगी, ये हम बाद में डिस्कस करेंगे जब, जब मैं आपको चेंज करके दिखाऊंगी एक्टिव टू पैसिव। अभी आप जो टेंस में चेंज करना है उस पर फोकस करना है, ठीक है। अब हमारा सेंटेंस जैसे कि सिंपल पास्ट में दिया है, सिंपल पास्ट की पहचान क्या है? मेन वर्ब की सेकेंड फॉर्म आएगी और नेगेटिव या इंटरोगेटिव होगा तो डिड आएगा। जैसे मैंने सेब खाया, आई एट एन एप्पल, तो यहाँ पे मेन वर्ब की सेकेंड फॉर्म आ गई। अगर मैं बोलूँ मैंने सेब नहीं खाया था, I did not eat an apple, ठीक है। तो ये हो गया सिंपल पास्ट। जब सिंपल पास्ट आ जाए तो हम क्या करेंगे, वॉज वर का यूज़ करेंगे, ओके। अब बात करते हैं सिंपल फ्यूचर की। अगर आपके एक्टिव सेंटेंस में विल शैल का यूज़ किया हुआ है, विल शैल आया है, तो अब यहाँ क्या करना है आपको, मैंने लिखा है प्लस बी, इसका मतलब क्या है, ऊपर मैंने प्लस नहीं लिखा था क्योंकि हमें इनको हटाना है और इनको लगाना है, that's why. लेकिन सिंपल फ्यूचर की कंडीशन में जब विल शैल आएगा तो हम करेंगे will be, shall be, हमें इसको ऐड करना है इनके साथ में, ठीक। अब नेक्स्ट हमारी कंडीशन आती है प्रेजेंट एंड पास्ट कंटिन्यूस। अगर sentence present and past continuous का है तो उसमें क्या आएगा, is are am was were.
Is are am was were जब आएगा तो हमें इसके साथ जोड़ देना है बीइंग, तो हमारे सेंटेंस की हेल्पिंग वर्ब वो क्या हो जाएगी, is being, are being, am being, was being, were being. Next है हमारा present and past perfect. Perfect में आपको पता है प्रेजेंट पास्ट में हैज़, हैव और हैड का यूज़ करते हैं अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। तो यहाँ हम क्या करेंगे, प्लस बीन कर देंगे, मतलब हमारा जो हेल्पिंग वर्ब है वो क्या चेंज हो जाएगी, has been, have been, had been. ठीक, अगर हमारा एक्टिव का सेंटेंस फ्यूचर परफेक्ट में उसके साथ में दिया हुआ है will have, shall have, तो हम इनके साथ क्या ऐड करेंगे, हम कर देंगे will have been, shall have been. ठीक है, अगर आपके एक्टिव सेंटेंस में मॉडल वर्ब्स दी हुई है, just like must, can, may, might, could, would, should, ये सब दिया हुआ है, तो इनके साथ में हम क्या ऐड करेंगे, इनके साथ हम ऐड करेंगे बी। हमारे जो हेल्पिंग वर्ब है वो बन जाएगी must be, can be, may be, might be, would be, could be, should be. ठीक, लेकिन अगर हेल्पिंग वर्ब, ये जो मॉडल वर्ब्स हैं इनके साथ में मस्ट have, like मतलब हैव भी जुड़ा हो, अभी इधर जो थी ऊपर वो सिंगल थी, अभी उसने हैव को ज्वाइन करा लिया, तो must have, will have, shall have, इस तरीके के वर्ड्स हों। तो जब हैव आ जाता है कहीं तो वहाँ हमेशा जाएगा बीन, तो हमारी जो हेल्पिंग वर्ब है वो हो जाएगी must have been, will have been, shall have been. ठीक है, ये हो जाएगा। अगर हमारी ऑक्सिलरी वर्ब दी हुई हो is to, are to, am to, was to, were to, have to, had to, has to, ये वाली अगर हमारी ऑक्सिलरी वर्ब है तो वहाँ हम ऐड करेंगे बी, तो हमारी हेल्पिंग वर्ब हो जाएगी is to be, are to be, am to be, was to be, were to be. ठीक है, तो ये अगर आपने समझ लिया तो बहुत इजी तरीके से हम एक्टिव को पैसिव में चेंज कर सकते हैं। अब हम कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे। मैंने आपको जो टेबल समझाई ना उसके अकॉर्डिंग ही हम ये सेंटेंसेस को समझेंगे। देखिए फर्स्ट सेंटेंस है चिल्ड्रन लाइक स्वीट्स, एस को हटा दीजिए, चिल्ड्रन लाइक स्वीट्स। ठीक है, अब यहाँ हमारा सब्जेक्ट क्या है, चिल्ड्रन, ऑब्जेक्ट क्या है, स्वीट्स। तो पहला रूल हमारा है जब हम एक्टिव से पैसिव बनाएंगे कि हम जो ऑब्जेक्ट है इसको हम बनाएंगे सब्जेक्ट। तो हमने यहाँ स्वीट्स को बना दिया सब्जेक्ट, ठीक है, जो कि हमारा ऑब्जेक्ट है। ये सेंटेंस है सिंपल प्रेजेंट का। तो अब क्योंकि सिंपल प्रेजेंट है तो स्वीट्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब आएगी आर, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया था अगर एस ई एस ओ मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो या do does हो, तो वहाँ पे हम यूज़ करेंगे is R M का। तो यहाँ मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई है लाइक, तो यहाँ हम यूज़ करेंगे is M R का। तो यहाँ स्वीट्स के साथ आ गया आर, और लाइक की, क्योंकि Active Passive में हमें वर्ब की थर्ड फॉर्म ही लगानी है और कोई दूसरी फॉर्म नहीं आएगी, हर सेंटेंस में थर्ड फॉर्म ही आएगी, इतना आप समझ लीजिए। तो लाइक की थर्ड फॉर्म क्या होती है, लाइक्ड, लिख दिया लाइक्ड, और लाइक के साथ हमें आ जाएगा प्रेपोजिशन बाय, क्योंकि जब हम सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बना के लिखेंगे, मतलब इसको जब हम पीछे लेके जाएंगे ऑब्जेक्ट बना के लिखेंगे, तो उससे पहले हम बाई या जो बाकी की प्रेपोजिशंस आपको बताई उनमें से किसी एक का यूज़ करेंगे। तो यहाँ लाइक्ड के साथ हम क्या लगा रहे हैं, बाई। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। मैंने आपको बताया था कि जब सेंटेंस में is R M दिया हो तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे प्लस बीइंग। मैंने आपको टेबल में यही समझाया है ना। अब यहाँ the students are watching the match, match को हम आगे लेके आ गए, हमने ऑब्जेक्ट को बना लिया सब्जेक्ट the match. अब मैच के हिसाब से आर तो नहीं आएगा, तो हमने लिख दिया इसको इज़, क्योंकि प्रेजेंट को प्रेजेंट में ही रखना है। Is R M के साथ हमको बीइंग ऐड करना है ना, चेंज नहीं करना है, तो इसलिए आर की जगह आएगा एम, is, और प्लस हमको बीइंग भी लगाना है इसमें, तो हमने कर दिया is being, the match is being. And watching की थर्ड फॉर्म हो गई वॉच्ड, और वॉच के साथ हमारे प्रपोजिशन आ जाएगी बाय, और उसके बाद हमने ये जो सब्जेक्ट है the student, इसको उठा के हम इधर पीछे ले आए और हमने बना दिया इसको ऑब्जेक्ट। ठीक है, I hope ये दोनों सेंटेंस आपको समझ में आ गए होंगे। चलिए अब हम थर्ड सेंटेंस देखते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट। प्रेजेंट परफेक्ट में हैज़ have का यूज़ होता है, तो हैज़ have के साथ मैंने आपको बताया कि हम ऐड करेंगे बीन, यही बताया है। Someone has stolen my watch. अब यहाँ पे my watch object है, इसको उठा के आगे रख दिया my watch. Watch singular है तो हैज़ आ जाएगा, हमने ऐड कर दिया बीन, हैज़ बीन। और स्टोलन यहाँ पे तो थर्ड फॉर्म है, तो मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म ऑलरेडी दी हुई है और हमको भी थर्ड फॉर्म ही लगानी है, थर्ड फॉर्म लगा दी। और मैंने आपको रूल बताया था कि अगर someone, no one, anybody, somebody इस तरीके के वर्ड्स आए तो उनको बाई लगा के लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए हम समवन को ओमिट कर देंगे, मतलब हटा देंगे, और हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट है हमारा simple past tense. Simple past में मैंने आपको बताया था मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगी या डिड आएगा। ठीक है, यहाँ पे आया है Vinay killed the snake. Past tense में हमें क्या करना है, वॉज या वर का यूज़ करना है। किसका यूज़ करना है, वॉज या वर का, यही बताया मैंने आपको। ओके, और यहाँ से हमें ये सेकंड फॉर्म आई है, कोई वर्ब आई है नहीं आई, इस पर हमें कोई ध्यान नहीं देना है। तो विनय ये है हमारा सब्जेक्ट, इसे हम पीछे लेके जाएंगे, इसको ऑब्जेक्ट बनाएंगे, और the snake जो है ये हमारा ऑब्जेक्ट, इसे हम आगे ले आए, हमने लिखा the snake. अब क्योंकि ये सिंपल पास्ट है तो हमें इसमें लगाना है वॉज वर, हमने लिख दिया स्नेक के हिसाब से वॉज। Then main verb की थर्ड फॉर्म लगाई, किल्ड सेकंड फॉर्म है, और किल्ड थर्ड फॉर्म भी बनती है, तो हमने लगाई third form killed, then killed के साथ हमने प्रेपोजिशन लगाई बाय और विनय को हमने ऑब्जेक्ट बना दिया। तो सेंटेंस कंप्लीट हो गया। तो snake was killed by Vinay. Next sentence देखते हैं, the farmers were sowing the seeds. मैंने आपको बताया था कंटिन्यूस टेंस में हमको बीइंग ऐड करना होता है, चाहे वो प्रेजेंट कंटिन्यूस हो या पास्ट कंटिन्यूस हो, तो हमें क्या ऐड करना है, बीइंग। अब यहाँ देखिए फार्मर्स हमारा सब्जेक्ट है, इसे हमने ऑब्जेक्ट बना दिया। सीड्स हमारा ऑब्जेक्ट है, इसको हमने सब्जेक्ट बना दिया, इंटरचेंज कर दिया द सीड्स. अब सीड्स क्योंकि प्लूरल है तो हमें इसको सेम टू सेम रख देना है, क्योंकि वॉज या वर में से एक आएगी तो सीड्स के साथ वर आएगा। द सीड्स वर, और यहाँ सोइंग I N G form दी हुई है, लेकिन इसको नहीं लिखना है, हमें लिखना है थर्ड फॉर्म सोन। सोन के साथ आ जाएगा बाय, और देन फार्मर्स को हमने ऑब्जेक्ट बना के लिख दिया बाय द फार्मर्स। ठीक, नेक्स्ट है हमारा past perfect tense. They had not done their homework. अब हैड हैव हैव के साथ मैंने सेम ही है आपको बताया था, बीन आएगा, बीन ऐड करना है। तो यहाँ पे जो हमारा ऑब्जेक्ट है देयर होमवर्क, इसे हम आगे लेके आए, इंटरचेंज कर दिया देयर होमवर्क हैड, क्योंकि परफेक्ट में तो हैड ही लगाते हैं और कोई वर्ब नहीं होती। जैसे कि प्रेजेंट परफेक्ट में दो वर्ब्स होती हैं हमारे पास, हैज़ भी होती है और हैव भी होती है, लेकिन पास्ट परफेक्ट में एक ही वर्ब होती है, चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल हो, हैड का ही यूज़ होगा। तो यहाँ पे their homework had not been, ठीक है, हमने बीन ऐड कर दिया क्योंकि ये नेगेटिव सेंटेंस है तो नॉट के बाद बीन लगाएंगे, एंड here done. अब क्योंकि यहाँ पे हमने there already लिख रखा है, इसलिए यहाँ पे दे जो है वो अनवांटेड हो जाएगा, तो हम इसको नहीं लिखेंगे, ऑमिट कर देंगे। नेक्स्ट देखते हैं, no one will answer your question. ठीक है, यहाँ पे योर क्वेश्चन को हमने बना लिया subject, your question, then will, और विल के साथ हमें ऐड करना है वी। अब आप कहेंगे कि यहाँ पे नॉट क्यों लगा दिया है, क्योंकि नो वन को हम यहाँ पे ऑमिट करने वाले हैं, तो क्योंकि ये सेंटेंस है इसका सेंस वैसा का वैसा रहना चाहिए। No one will answer your question का मीन हो गया कि कोई भी तुम्हारे सवाल का जवाब नहीं देगा। तो जब अगर हम इसमें से नो वन हटा देंगे तो हमारा जो सेंटेंस है वो सेंसफुल तभी बनेगा जब हम यहाँ पे नॉट का भी यूज़ करें कि तुम्हारा क्वेश्चन का आंसर किसी के द्वारा भी नहीं दिया जाएगा, ठीक है ना, इसलिए हमने यहाँ पे नॉट लगाई है। Your question will not be answered, और उसके बाद हमें बाई नो वन लिखने की ज़रूरत नहीं क्योंकि हमने यहाँ पे ऑलरेडी इसको सेंसफुल बनाने के लिए नॉट मेंशन कर दिया है। Next, Future perfect tense, the police will have caught the terrorist. मैंने आपको बताया था कि अगर will have, shall have इस तरीके के वर्ड्स आए तो हमें क्या प्लस करना है, हमें प्लस करना है बीन। तो यहाँ पे सेंटेंस है the police will have caught the terrorist. Terrorist object है, इसे उठा के हमने आगे लिख दिया, सब्जेक्ट बना दिया। The terrorist will have, और इसके साथ हमने क्या ऐड किया, बीन ऐड किया, will have been, then caught third form आ गई बाय the police. ठीक है, अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है नोट करने के लिए कि present perfect continuous tense, past perfect continuous tense, future continuous tense and future perfect continuous tense, ये चार टेंस, क्योंकि टोटल बारह टेंस होते हैं, ये चार टेंस का को जो है पैसिव में चेंज नहीं किया जाता। लेकिन सम केसेस में अगर चेंज करना पड़े तो हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ इन सब में बीइंग को ऐड कर देना है। बीइंग का यूज़ करके कैसे इन्हें चेंज करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। He has been writing a letter for an hour, ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस है। अब अगर हमें इसे पैसिव बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे? हमने क्या किया यहाँ पे राइटिंग अ लेटर। अब आप जैसे कि ये सेंटेंस लंबा है, he has been writing a letter for an hour. अब जैसे कि अगर आपको कन्फ्यूज़न हो रही है कि इसमें सब्जेक्ट तो आपने पहचान लिया कि जो सब्जेक्ट है वो तो हो गया ही, और ऑब्जेक्ट क्या है, आवर होगा, लेटर होगा, क्या होगा। तो एक चीज़ याद रखिए, सेंटेंस कितना भी लंबा क्यों ना आ जाए, ऑब्जेक्ट हमेशा मेन वर्ब के बाद में आता है। यहाँ मेन वर्ब क्या है, राइटिंग। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो अ लेटर है ये हमारा ऑब्जेक्ट है, तो हमने लिख दिया अ लेटर हैज़ बीन, और क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि हमें बीइंग का ऐड करना है, क्योंकि मॉडर्न इंग्लिश में ये चारों टेंस का पैसिव नहीं बनाया जाता है, लेकिन ये एक एक्सेप्शन है कि अगर बनाना पड़ जाए, फॉर एग्जांपल बनाना पड़ जाए तो हम बीइंग का यूज़ करके बनाएंगे। अ लेटर हैज़ बीन और इसके साथ में लगा देंगे being written by him for an hour, ये ही को हमने हिम बना दिया। ठीक है, ऐसे दूसरा सेंटेंस देखते हैं। Gudiya had been waiting for her sister since Monday, ये हमारा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस का सेंटेंस है। तो यहाँ पे भी हमने क्या किया, सेम किया है। वेटिंग हमारी मेन वर्ब है, तो ये हर सिस्टर इसका ऑब्जेक्ट हो गया, हर सिस्टर को उठा के रख दिया हमने यहाँ, हर सिस्टर हैड बीन और साथ में हमने जोड़ दिया being waited for. Waited for का मतलब है यहाँ पे इंतज़ार करना, बाय गुड़िया सिंस मंडे, ये हमारा हो गया। ऐसे ही बाकी का जो फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस है या फ्यूचर कंटिन्यूस है उसको भी हम ऐसे ही बीइंग का यूज़ करके चेंज करेंगे। चलिए अब कुछ स्पेशल रूल्स देख लेते हैं। देयर वाला अगर सेंटेंस है उसको आपको पैसिव में चेंज करना है तो कैसे चेंज करेंगे। यहाँ पे समझने वाली बात ये है कि यहाँ पे टू ज़रूर आएगा और टू से पहले वाला जो फ्रेज़ है, जैसे यहाँ पे there is nothing, ये हमें सेम टू सेम लिखना है, then to को ऐड कर देना है प्लस बी के साथ, ठीक है, तो ये हो जाएगा टू बी। और जब हम पैसिव में चेंज कर रहे हैं तो फर्स्ट फॉर्म हमारी चेंज हो जाएगी थर्ड फॉर्म में, ठीक है, तो हमने यहाँ लिख दिया gained, there is some nothing to be gained. Next है there is nothing to say, तो यहाँ पे टू से पहले वाला जो ये है वर्ड्स there is nothing, ये हमने सेम टू सेम लिख दिया। Then to के साथ हमने बी ऐड किया और से को कर दिया सेड, तो हमारा सेंटेंस हो गया there is nothing to be said. Next देखिए, अगर सेंटेंस में इट का यूज़ है तो हम उसे कैसे चेंज करेंगे पैसिव में। It is time to prepare for the examination. अब यहाँ पे थोड़ा सा ट्रिकी है, it is time to prepare for the examination, तो यहाँ पे ये जो टू आया है ना, इसे हम चेंज करेंगे फॉर से, तो हमारा सेंटेंस हो जाएगा it is time for. अब फॉर के बाद हम यहाँ पे लगाएंगे ऑब्जेक्ट, ठीक है, ये आप चाहे तो नोट कर सकते हैं। It is time और टू को हमने चेंज किया फॉर से, फॉर the examination, और टू को यहाँ से उठा के ऑब्जेक्ट के बाद रखेंगे टू बी, क्योंकि जैसा हमने ऊपर किया था ना टू के बाद बी, then prepare की थर्ड फॉर्म प्रिपेयर्ड। बस हमें फॉर के साथ यहाँ पे ऑब्जेक्ट को लिखना है इट वाले में, और देयर में तो ऑब्जेक्ट है ही नहीं, तो फॉर के साथ लिखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ यही एक डिफरेंस है इट और देयर के सेंटेंस में। जैसे कि नेक्स्ट देखिए, it is time to do our homework, ठीक है, तो यहाँ देखो it is time और टू को तो हमें पीछे लेके जाना है, तो होमवर्क को हम लिखेंगे फॉर के साथ, it is time for our homework to be done. Next, अब हम बात करेंगे इम्परेटिव सेंटेंस की। इम्परेटिव सेंटेंसेस आप सबको पता है, जिन सेंटेंसेस में कोई ऑर्डर दिया जाए, कमांड दी जाए, एडवाइस दी जाए या रिक्वेस्ट की जाए, तो वो सेंटेंसेस कहलाते हैं इम्परेटिव सेंटेंस। अब इनको हम पैसिव में कैसे चेंज करेंगे ये देखना है। अगर किसी सेंटेंस में ऑर्डर या कमांड दी जा रही है तो उसे हम लेट से बनाएंगे। ये मैंने यहाँ पे एक फॉर्मूला लिखा हुआ है, आप इसे याद कर लीजिए। सबसे पहले हम लिखेंगे let, then object as a subject, then be, और उसके बाद लगाएंगे मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब देखो स्विच ऑफ the light, इसमें क्या है, कमांड दी जा रही है switch off the light, light बंद कर दो। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले लिखा लेट, then मैंने क्या लिखा है ऑब्जेक्ट एज अ सब्जेक्ट। यहाँ पे the light जो है इसको हमने बना लिया subject, let the light, then हम इसके बाद लिखेंगे बी, बी आ गया, और स्विच, स्विच की थर्ड फॉर्म हो गई स्विच्ड एंड then off, ठीक है। तो ये हमारा हो गया let the light, let the light be switched off. Next है don't pluck the mangoes, तो यहाँ पे भी सेम ही रहेगा let the mangoes, क्योंकि यहाँ पे डोंट है तो सब्जेक्ट के बाद में क्या आएगा, नॉट भी आएगा, not be plucked.
नेक्स्ट, और अगर किसी सेंटेंस में एडवाइस दी जा रही है तो हम उसे कैसे बनाएंगे? देखिए उसको हम बनाएंगे should be का यूज़ करके, जैसे कि हेल्प the helpless. तो यहाँ पे the helpless, ये जो हेल्पलेस है इसको हमने सब्जेक्ट बना लिया और हम इसके बाद लिखेंगे should be, should be, then help की थर्ड फॉर्म हो गई हेल्प्ड। रिस्पेक्ट your elders, तो your elders इसको हमने सब्जेक्ट बना दिया, should be add कर दिया, रिस्पेक्टेड, मतलब हमें पैसिव सब्जेक्ट, अ, का को लिखना है, then should be को लिखना है, then main verb की थर्ड फॉर्म लगानी है। अगर किसी इम्परेटिव सेंटेंस में प्लीज़ और काइंडली आया है तो वहाँ पे हम लिखेंगे you are requested to. For example, please give me a glass of water, ठीक है, तो यहाँ पे प्लीज़ वर्ड का यूज़ हो गया। तो यहाँ हमें इसको बनाना है पैसिव में you are requested to का यूज़ करके। बहुत सिंपल है, आपको सेंटेंस की स्टार्टिंग में लिखना है you are requested to, क्योंकि प्लीज़ से ही पता चल रहा है कि रिक्वेस्ट की जा रही है। सो हम लिखेंगे you are requested, then लिखेंगे टू, और ये प्लीज़ की जगह हमने you are requested लिख दिया है तो हमें प्लीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है अब। उसके बाद हम टू से जोड़ेंगे और सेम टू सेम लिख देंगे गिव, अब यहाँ पे me a glass of water, you are requested to give me a glass of water, ठीक। नेक्स्ट है काइंडली पोस्ट this letter, यहाँ पे भी रिक्वेस्ट की जा रही है तो काइंडली को हटाएंगे और लिखेंगे you are requested to, then same to same लिख देंगे पोस्ट this letter. Next, कुछ इम्परेटिव सेंटेंस ऐसे भी होते हैं जिनमें ऑलरेडी लेट लगा होता है। जैसे मैंने अभी इससे पहले जो आपको ऑर्डर और कमांड वाले बताए थे उसमें हमने अपनी तरफ से लेट लगाया था। लेकिन कुछ इम्परेटिव सेंटेंस ऐसे होते हैं जिनमें ऑलरेडी लेट का, अ, यूज़ होता है, तो उसे हम कैसे बनाएंगे। जैसे ये सेंटेंस है let her sing a song, तो यहाँ पे हम लेट से ही स्टार्ट करेंगे, then, अ, ये जो ऑब्जेक्ट है इसको सब्जेक्ट बनाएंगे लेट अ सॉन्ग, उसके बाद लगाएंगे बी क्योंकि लेट में हम बी का यूज़ करते हैं, then सिंग का थर्ड फॉर्म संग, और ये जो हर है इसको हम पीछे लेके जाएंगे, बाय हर कर देंगे, ये हमारा हो गया। नेक्स्ट देख लीजिए, अगर कोई भी सेंटेंस जो let us से स्टार्ट हो तो let us वाले सेंटेंस की शुरुआत करेंगे। जैसे हमने प्लीज़ और काइंडली वाले में you are requested to लगाया था, let us वाले में हम लगाएंगे it is suggested that we should, ये याद कर लीजिए। अगर किसी एक्टिव सेंटेंस की शुरुआत let us के साथ हो रही है, ठीक, तो आप ये याद कर लीजिए it is suggested that we should, यहाँ आप सेंटेंस की बिगिनिंग करेंगे। देखो ये मैंने लिखा है it is suggested that We should then play together, हो गया सेंटेंस। नेक्स्ट देखिए, अगर किसी सेंटेंस में केवल ट्रांजिटिव वर्ब दी हो, जैसे कि ये यहाँ पे दिया हुआ है सिट डाउन, ठीक है, दूसरा सेंटेंस दिया हुआ है बी हैप्पी। अगर केवल ट्रांजिटिव वर्ब वाला सेंटेंस हो तो आपको क्या करना है, हमें सिर्फ ये चेक करना है कि इसमें ऑर्डर दिया जा रहा है या एडवाइस दी जा रही है। फर्स्ट सेंटेंस में सिट डाउन ऑर्डर दिया जा रहा है तो हम लिखेंगे you are ordered to, then ये जो ट्रांजिटिव वर्ब है इसे लिख देंगे सिट डाउन। सेकेंड सेंटेंस देखिए बी हैप्पी, यहाँ पे क्या है, एडवाइस दी जा रही है, तो यहाँ पे लिखेंगे you are advised to then be happy. ठीक, अब देखेंगे interrogative sentences. Can you speak Bengali, इसमें क्या करना है, रूल तो वही रहेंगे क्योंकि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब पहले आई है तो हम हेल्पिंग वर्ब ही लिखेंगे, वो चाहे कैन हो, विल हो, शैल हो, is, are, am, was, were, कुछ भी हो, हेल्पिंग वर्ब ही सबसे पहले आएगी जो भी दी हो टेंस के अकॉर्डिंग। तो यहाँ लिख दिया can, then Bengali जो हमारा ऑब्जेक्ट है इसे हमने बनाया subject, can Bengali. Then can के साथ, क्योंकि मैंने आपको बताया था मॉडल वर्ब्स के साथ हम क्या ऐड करेंगे, बी प्लस करेंगे, तो कैन बंगाली बी। अब एक चीज़ यहाँ पे याद रखनी है कि इंटेरोगेटिव सेंटेंस में जब आप लिखेंगे तो can be Bengali मत लिख देना, क्योंकि वो रॉन्ग फॉर्मेशन हो जाएगी। हमेशा बी, not, ये हम सब्जेक्ट लिखने के बाद लिखते हैं। अगर यहाँ पे नॉट होता तो हम क्या लिखते, कैन बंगाली नॉट बी, ठीक है, can Bengali be, then speak का थर्ड फॉर्म हो गया स्पोकन, then by, और यू को हमने बना दिया ऑब्जेक्ट। ठीक, नेक्स्ट ये जो डब्ल्यू एच वाले इंटरोगेटिव सेंटेंस होते हैं, जिनको कि हम डब्ल्यू एच क्वेश्चन भी कहते हैं, उनको हमें कैसे बनाना है। What does she eat, तो ये हमारा सेम रहेगा, व्हाट से ही हम स्टार्ट करेंगे, मतलब जो क्वेश्चन वर्ड है उससे ही स्टार्ट करेंगे। अब डज, क्योंकि ये सिंपल प्रेजेंट में, सिंपल प्रेजेंट में मैंने आपको टेबल के अकॉर्डिंग बताया था कि जब सिंपल प्रेजेंट आएगा मतलब एस ई एस या do does आएगा तो उस सेंटेंस में हमको is R M लगाना है। तो यहाँ पे हम शी के अकॉर्डिंग is लगा देंगे, what is दिया, then हम लगाएंगे मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म, ईट का हो गया ईटन, then by लगा के हमने लिख दिया हर, तो हमारा सेंटेंस हो गया what is eaten by her. Next देखो ये हु वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है, who taught you English. बाकी के सेंटेंसेस में हम क्या करते हैं कि बाई पीछे लगाते हैं, लेकिन हु वाले सेंटेंस में हम हु को चेंज कर देते हैं बाई हुम में, ठीक है।
तो हमने हु को चेंज कर दिया बाय होम में। देन क्योंकि ये टॉट सेकंड फॉर्म आ रही है तो यहाँ पास्ट इंडेफिनेट का सेंटेंस है ये तो यहाँ पे हम लगाएंगे वॉज या वर। तो अब वॉज लगेगी या वर लगेगी, इसके लिए हम चेक करेंगे सब्जेक्ट। सब्जेक्ट यू है तो इसके अकॉर्डिंग आएगा were, by whom were you. Then taught की थर्ड फॉर्म भी टॉट होगी, टॉट इंग्लिश। ठीक, ये हो गया आपके इंट्रोगेटिव सेंटेंस। लास्ट देखते हैं टू क्लॉजेस टुगेदर। जैसे कि टू क्लॉजेस वाले सेंटेंस आ जाएं तो उसको हम पैसिव में कैसे चेंज करेंगे। He asked me, first clause ये हो गया। Who had beaten the thief, ठीक है, सेकंड क्लॉज ये हो गया। अब इसे कैसे चेंज करेंगे, तो यहाँ पे हम फर्स्ट क्लॉज जो है, सब्जेक्ट ये है ही, ऑब्जेक्ट क्या है मी, ठीक है, तो यहाँ पे जो फर्स्ट क्लॉज है उसमें चेंज करेंगे। पहले यहाँ हमने मी को चेंज किया आई में, आई वॉज आस्क्ड, क्योंकि मी से पूछा जा रहा है ना, तो हम मी को ही सब्जेक्ट बनाएंगे। आई वॉज आस्क्ड, वॉज क्यों लगाया है, क्योंकि यहाँ पे आस्क्ड आया है, मतलब एम बी टू आई है और हमारी टेबल के अकॉर्डिंग एम बी टू आएगी तो वहाँ पे वॉज वर का यूज़ होगा। तो यहाँ हो गया आई वॉज आस्क की थर्ड फॉर्म आस्क्ड हो गई, आई वॉज आस्क्ड। देन ये जो सेकंड क्लॉज है who had beaten the thief, ये हमारा सेम टू सेम रहेगा, इसमें कुछ भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, the police arrested the terrorist and send him to jail. यहाँ पे जो फर्स्ट क्लॉज है हम उसमें चेंज करेंगे। सब्जेक्ट है पुलिस, पुलिस ने किसको पकड़ा, टेररिस्ट को पकड़ा, टेररिस्ट है ऑब्जेक्ट, इसको उठा के हम आगे ले आए द टेररिस्ट। यहाँ पे भी एम बी टू, ठीक है, तो वॉज आ जाएगा, the terrorist was arrested, third form आ गई अरेस्टेड, किसने पकड़ा है, पुलिस ने, और अरेस्ट के बाद हम लगाएंगे बाय द पुलिस एंड, ठीक है, सेकंड क्लॉज हम ऐसे कैसे लिखेंगे, एंड सेंड टू जेल भी लिख सकते हैं, and send him to jail भी लिख सकते हैं, and he was send to jail भी लिख सकते हैं। तीनों ही जो सेंटेंस है वो करेक्ट है। ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ये मैंने एक्सरसाइज के लिए नीचे फोर सेंटेंसेस लिखे हुए हैं, आप कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे इसका आंसर बताइए एंड आपको ये वीडियो कैसा लगा ये भी ज़रूर बताइए। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।